नमस्कार साथियों, वेलकम आप सभी का। तो साथियों आज हम मैच कवर करेंगे ECC international T10 2024 का छठा T10 मुकाबला जो खेले जाने वाला है CYP vs SER के बीच में। तो दोस्तों मुकाबला 28 सितंबर को खेले जाने वाला है, तीन बजकर पंद्रह मिनट पर मैच स्टार्ट होगा काटमा ओवल स्पेन की पिच पर। तो दोस्तों आज के मैच में हम ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन कैसे बना के चलें, और हर वीडियो में दोस्तों जितने भी हम टी टेन के मैच कवर कर रहे हैं उनमें दोस्तों मैं हर बार आपको एक ही चीज बोलता हूं कि टी टेन के मैचों में अगर आप एक बेस्ट जीएल टीम बनाना चाहते हो तो वीडियो को दोस्तों कंप्लीट देखते चलना, क्योंकि एक एक खिलाड़ी के बारे में दोस्तों मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा कि कौन सा खिलाड़ी दोस्तों परफॉर्मेंस कर सकता है, कौन से खिलाड़ी को हम कैप्टनसी में लगा के चल सकते हैं, कौन सा खिलाड़ी हमारी टीम में वॉइस कैप्टन देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है, तो वीडियो को दोस्तों कंप्लीट देखते चलना। और जो हमारी ग्रैंड लीग की जो रैंक है टी टेन के मैचों में काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। रिजल्ट आपको दोस्तों टेलीग्राम चैनल पे मैं बैक टू बैक प्रोवाइड कर रहा हूं, टेलीग्राम पे आपको टीम भी मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। प्लस में दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि लगातार अपडेट आपको इस चैनल से मिलती रहे। तो बात करेंगे दोस्तों हम छठे टी टेन मैचों में ग्रैंड लीग टीम का जो कॉम्बिनेशन है वो किस प्रकार से बना के चलें, कौन सा खिलाड़ी दोस्तों हमारी टीम में ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हो सकता है, कौन सा खिलाड़ी दोस्तों सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस करेगा, कितने ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी दोस्तों हमें CYP की टीम से लेके चलने हैं और कितने ट्रम्प प्लेयर दोस्तों SER की टीम से लेके चलने हैं। तो बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले पिच के बारे में, उसके बाद GL प्लस SL दोनों टीमों का कॉम्बिनेशन बनाएंगे। पिच के बारे में बात करें, पिच दोस्तों यहां से आपको बैटिंग पिच देखने को मिल जाएगी। टोटल इस पिच पर 343 टी टेन मुकाबले अभी तक खेले गए हैं। जो टीम पहले बैटिंग करती है उस टीम ने 165 मुकाबले जीते हैं, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 178 मुकाबले दोस्तों इस पिच पर विन किए हैं। एवरेज स्कोर की बात करें तो इस पिच का एवरेज स्कोर लगभग 124 के करीब देखने को मिल सकता है। सबसे ज्यादा स्कोर दोस्तों यहां पर HUN की टीम ने बनाया था 220 रन का, और सबसे कम स्कोर यहां पर CYP का है, यानी कि CYP की टीम दोस्तों रिसेंट में भी इतना खास परफॉर्मेंस करके नहीं आई है। प्लस में दोस्तों जो सबसे कम स्कोर है वो भी यहां पर CYP का देखने को मिला था, ओनली 34 रन पे ऑल आउट है। उसके साथ बॉलिंग की बात कर लेते हैं। लास्ट के जो पांच मुकाबले यहां पर खेले गए हैं उसमें दोस्तों पेसर्स ने यहां पर 31 विकेट निकाली है, प्लस में दोस्तों स्पिनर्स ने यहां पर 6 विकेटों के साथ परफॉर्मेंस किया है, यानी कि पेस बॉलर काफी अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे। और लगभग ओपनिंग बैट्समैन में ही आपको बॉलिंग सेक्शन भी देखने को मिल जाएंगे कि लगभग दो ओवर कंप्लीट करवाएंगे, प्लस में ओपनिंग बैट्समैन है वो खिलाड़ी काफी अच्छे चॉइस है कैप्टन और वाइस कैप्टनसी के लिए।
उसके साथ स्कोरिंग पैटर्न 90 से नीचे 55 बार स्कोर है, 90 120 के बीच में 118 बार स्कोर है, 120 और 150 के बीच में 109 बार स्कोर है और 150 से ऊपर इस पिच पर अभी तक इकसठ बार स्कोर देखने को मिला है। लेकिन दोस्तों इकसठ बार स्कोर उसी टीम ने बनाया है जो कि दोस्तों रिसेंट के मैचों में काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस करती हुई नजर आई है। जैसे कि यहां पर जी आर ई की तरफ से बात करें तो इस टीम की जो बैटिंग लाइनअप है काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। पहले बैटिंग करते हुए एक सौ सतानवे रन का टारगेट रखा था, एल यू एक्स की टीम ने चेस करते हुए ओनली एक सौ उनचास रन ही बनाए थे। इस मैच में पांच विकेट दोस्तों पेसर्स को मिली थी, एक विकेट यहां पर स्पिनर्स को मिली थी। रिसेंट वाले मैच के अकॉर्डिंग बात करें क्योंकि CYP की टीम अभी रिसेंट में मुकाबला खेल के आ रही है और दोस्तों हार के भी आ रही है। और यहां पर जो मैच हुआ था सी जेड ई के साथ मुकाबला खेला गया था, पहले बैटिंग करते हुए 104 रन का टारगेट रखा था। इस मैच में तीन विकेट स्पिनर्स को मिली थी, छह विकेट दोस्तों पेसर्स ने निकाली। उसके बाद C Z E versus S E R के बीच में भी मुकाबला हो चुका है और यहां पर भी दोस्तों सी जेड ई की टीम ने मैच को विन किया। चेस करते हुए एस ई आर की टीम दोस्तों ओनली 101 रन ही बना पाई थी, आठ विकेट यहां पर पेसर्स को मिली थी, एक विकेट ओनली स्पिनर्स को। उसके बाद I O M versus E S T के बीच मुकाबला खेला गया। इस मैच में दोस्तों नौ विकेट पेसर्स ने निकाली है। यानी कि जो जीएल टीम का कॉम्बिनेशन बनेगा उस हिसाब से बात करें तो दोनों टीमों के ऊपर दोस्तों 50-50 ट्राई करके चलना है, क्योंकि यहां पर CYP की टीम भी दोस्तों मुकाबला हार चुकी है, SER की टीम भी दोस्तों इस ग्राउंड पे मुकाबला हार चुकी है। हेड टू हेड के बारे में बात करें तो हेड टू हेड के बीच में दोस्तों अभी तक दोनों टीमों के बीच कोई मुकाबला खेला नहीं गया है। रिसेंट में दोनों टीमें एक एक मुकाबला खेल के आ रही है और दोनों टीमें दोस्तों मुकाबला हार के भी आ रही है। रिसेंट के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग बात करें तो CYP की टीम ने दोस्तों रिसेंट में एक मुकाबला विन किया है, बाकी SER की टीम दोस्तों बैक टू बैक मैचों को हार के आई है। तो यहां से कहीं ना कहीं दोस्तों ग्रैंड लीग टीम का जो हमारा कॉम्बिनेशन बनेगा वो दोनों टीमों के ऊपर ट्राई करके चलेंगे। बात कर लेते हैं CYP की तरफ से फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस, कौन से खिलाड़ी को हम लेके चलें, कौन सा खिलाड़ी हमारी टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन हो सकता है। तो सबसे पहले ओपनिंग बैट्समैन स्कॉट रिसेंट के मैच में 11 रन प्लस में एक विकेट, उसके बाद 12 रन प्लस में एक विकेट, तीन रन एक विकेट, 22 रन तीन विकेट और 12 रन एक विकेट। यानी कि रिसेंट के मैचों में कंटिन्यू इस खिलाड़ी ने बॉलिंग से एक एक विकेट निकाली है। बाकी दोस्तों बैटिंग से ये खिलाड़ी फ्लॉप है। अगर बात करें टी टेन के मैचों में तो इकतीस मुकाबलों में 20 विकेट ये खिलाड़ी निकाल चुका है। बैटिंग काफी अच्छी है, 40 का एवरेज स्कोर है। ये खिलाड़ी दोस्तों CYP की तरफ से आपको कैप्टन और वाइस कैप्टनसी में लेके चलना है। नंबर एक का सीवीसी दोस्तों यहां से हमारा स्कोर बनेगा। और नंबर दो पे दोस्तों यहां पर बात कर लेते हैं एक बार सदुन के बारे में, जो कि रिसेंट में सत्रह रन प्लस में एक विकेट, उसके बाद कंटिन्यू फ्लॉप है। फिर दोस्तों एक विकेट, सत्रह run, zero wicket, experience bowler है, एक्सपीरियंस ऑलराउंडर है, एक्सपीरियंस बैटिंग ऑर्डर है, एक सौ चौदह मुकाबले खेल चुका है, छब्बीस का एवरेज स्कोर है, प्लस में चौरासी विकेट भी निकाल रखी है। और टोटल दोस्तों इस खिलाड़ी ने दो हज़ार दो सौ बयालीस रन बनाए हुए हैं। दोनों खिलाड़ी सीवीसी में काफी बेस्ट ऑप्शन है। और यहां से दोस्तों अगर CYP की टीम मैच को विन करके जाएगी तो इन दोनों में से ही आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन देखने को मिलेगा। तो यानी कि दोस्तों जो भी हम ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन बनाएंगे उसमें ये दोनों खिलाड़ी तो इंपॉर्टेंट हैं, प्लस में हम इन दोनों खिलाड़ियों में से कैप्टन वाइस कैप्टनसी भी ट्राई करके चलेंगे। उसके साथ रोमन रिसेंट के मैच का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है, चौंतीस रन के साथ परफॉर्मेंस किया, उसके बाद कंटिन्यू फ्लॉप है, सत्रह रन, उसके बाद इकतालीस रन, पच्चीस विकेट इसके पास है टी टेन फॉर्मेट में, बीस का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। रिसेंट के मैचों में बॉलिंग देखने को नहीं मिली है, तो शायद दोस्तों आज के मैच में भी बॉलिंग नहीं करवाएगा। उसके साथ मंगला रिसेंट के मैच में बारह run, zero wicket, zero run, एक विकेट, एक रन, दो विकेट, उसके बाद फिर से दो विकेट है। फिर दोस्तों फ्लॉप है, पचास विकेट इसके पास है टी टेन फॉर्मेट में, बैटिंग काफी अच्छी है, इकतालीस का एवरेज स्कोर है। ये खिलाड़ी दोस्तों हमारा ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हो सकता है वॉइस कैप्टनसी में, क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करके देगा। रिसेंट के मैचों में बॉलिंग भी करवाई है, प्लस में दोस्तों बैटिंग से भी लगभग बारह एक दो रन के साथ परफॉर्मेंस इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिला है। बाकी दोस्तों बॉलिंग प्लस बैटिंग दोनों से पॉइंट करके देगा। उसके साथ रोशन रिसेंट के लगातार मैचों में फ्लॉप है, अट्ठासी मुकाबलों में उन्यासी विकेट इसके पास है, बाईस का एवरेज स्कोर है, लेकिन रिसेंट के मैचों में बॉलिंग इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को नहीं मिली है। और दोस्तों ये खिलाड़ी आपकी टीम का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी कभी भी हो सकता है, अगर इस खिलाड़ी ने रिसेंट वाले मैच में यानी कि ये जो मुकाबला होगा इस मैच में ही दो ओवर कंप्लीट करवा दिए और बॉलिंग से दोस्तों परफॉर्मेंस काफी जबरदस्त है, अगर इस खिलाड़ी ने एक या फिर दो विकेट निकाल दी तो ये खिलाड़ी दोस्तों आराम से आपकी टीम का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बन जाएगा। उसके साथ अर्जुन रिसेंट के मैच में फ्लॉप है और यहां पर पांच रन एक विकेट, बयालीस मुकाबले टी टेन में उनतीस विकेट इसके पास है, पैंतीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। तो यहां से दोस्तों हम CYP की टीम की तरफ से नंबर एक का खिलाड़ी लेके चलेंगे, नंबर दो का खिलाड़ी लेके चलेंगे। यहां पर दोस्तों नंबर तीन का खिलाड़ी हमारा ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी होगा। मंगला की बात करें तो ये दोस्तों आपकी टीम का एक्सपीरियंस ऑलराउंडर भी देखने को मिल जाएगा, क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करके देगा। तो ये खिलाड़ी दोस्तों हम लेके चलेंगे। उसके साथ साथ अर्जुन की बात करें तो ये खिलाड़ी दोस्तों रिसेंट के मैचों के अकॉर्डिंग बात करें तो फ्लॉप ही है, एक मैच में इसके पास तीन विकेट है। बाकी दोस्तों यहां पर रोशन प्लस में अर्जुन दोनों में से आप एक खिलाड़ी रिवर्स करके चलना, एक टीम में पिक कर लेना, एक टीम में ड्रॉप करके चलना। बाकी यहां पर ये तीन से चार खिलाड़ी ही इंपॉर्टेंट है।
उसी के साथ दोस्तों नंबर सात के खिलाड़ी के बारे में बात करेंगे जो कि कंटिन्यू फ्लॉप ही है। यहां से दोस्तों हम ड्रॉप ही करके चलेंगे। टी टेन में बाईस का एवरेज स्कोर, उसके साथ पथीराना जो कि नंबर आठ पे विकेट कीपर ऑप्शन है, रिसेंट के मैच में पांच रन, उसके बाद सोलह रन, एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, तेरह का एवरेज स्कोर बैटिंग से है, लेकिन रिसेंट के मैचों में फ्लॉप है, बैटिंग ऑर्डर नंबर आठ का है। अभी के लिए ये खिलाड़ी भी दोस्तों हम ड्रॉप करके चलेंगे। फिर यहां से हरदीप सिंह रिसेंट के मैचों में ये भी फ्लॉप है, दो मैचों में विकेटें हैं, उनतालीस विकेट इसके पास है टी टेन फॉर्मेट में। तो यहां से दोस्तों ये खिलाड़ी भी हम ड्रॉप करके चलेंगे। यहां से अमीनुल चौधरी रिसेंट के मैच में बैटिंग बॉलिंग कुछ भी नहीं है, उसके बाद लगातार परफॉर्मेंस है, इक्यावन विकेट इसके पास है टी टेन फॉर्मेट में। दो ओवर दोस्तों ये खिलाड़ी कंप्लीट करवाने वाला है, तो हम इस खिलाड़ी को अपनी जीएल प्लस एसएल दोनों टीमों में ट्राई करके चल सकते हैं। फिर यहां से विमल रिसेंट के मैच में इसकी भी बॉलिंग बैटिंग कुछ भी देखने को नहीं मिली, उसके बाद हर मैच में इस खिलाड़ी ने विकेटें निकाली है, बयालीस विकेट इसके पास है टी टेन फॉर्मेट में। यानी कि दोस्तों CYP की तरफ से जो बॉलिंग लाइनअप है उनमें से हम नंबर दस का खिलाड़ी और नंबर ग्यारह का खिलाड़ी, ये दो ही खिलाड़ी ट्राई करके चलेंगे। और इनमें से भी दोस्तों कभी एक खिलाड़ी को ड्रॉप किया, कभी एक खिलाड़ी को पिक किया, ऐसा कॉम्बिनेशन बना के चलना है। तो ये दोस्तों CYP के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ SER की तरफ से कौन सा खिलाड़ी कैप्टन और वॉइस कैप्टनसी में देखने को मिल सकता है। Opening batsman Luka Woods recent के मैच में तैंतालीस रन एक विकेट, जीरो रन दो विकेट, तेरह रन एक विकेट, इक्कीस रन जीरो विकेट, चौरासी रन एक विकेट, एक ही मुकाबला टी टेन फॉर्मेट का, एक विकेट इस खिलाड़ी ने निकाली, प्लस में तैंतालीस का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। तो यहां से दोस्तों ये खिलाड़ी आपकी टीम में काफी बढ़िया चॉइस देखने को मिल जाएगा कैप्टन और वॉइस कैप्टनसी में। SER की तरफ से नंबर एक का खिलाड़ी दोस्तों हम CVC में ट्राई करके चलेंगे। उसके साथ यहां पर बात करें अलेक्जेंडर रिसेंट के मैच में सोलह, पाँच, पंद्रह, फ्लॉप, छब्बीस और पच्चीस मुकाबले टी टेन में, एवरेज स्कोर काफी अच्छा है, पैंतीस का एवरेज स्कोर है, ओपनिंग बैट्समैन है, लेके चलना है। उसके साथ नंबर तीन पे यहाँ पर मैंने आयो रिसेंट के मैच में फ्लॉप है, उसके बाद दोस्तों बावन रन, फिर यहाँ से फ्लॉप, छत्तीस रन, चार रन, जीरो विकेट, चौदह रन, बीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी टेन फॉर्मेट में है। उसके साथ यहाँ पर विंटली रिसेंट के मैच में अठारह रन एक विकेट, फिर फ्लॉप है, फिर कंटिन्यू इस खिलाड़ी की तरफ से जबरदस्त परफॉर्मेंस है, पैंतीस मैचों में आठ विकेट, पच्चीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। तो यहां से दोस्तों SER की तरफ अ-, अगर पहले बैटिंग करती है तो यहां से नंबर दो का खिलाड़ी दोस्तों आप वॉइस कैप्टनसी में ट्राई करके चल सकते हो, नंबर एक का खिलाड़ी कैप्टनसी में काफी अच्छा चॉइस है, नंबर चार का खिलाड़ी सीवीसी दोनों में आप ट्राई करके चल सकते हो। उसके साथ यहां पर Dunbar wicket keeper option, number पांच का खिलाड़ी रिसेंट के मैच में तेरह रन, नौ रन एक विकेट, तीस रन, बत्तीस रन, बाईस रन, उनचास मुकाबले टी टेन में अट्ठाईस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। उसी के साथ नंबर छह पे दोस्तों यहाँ पर आठ रन नाबाद प्लस में एक विकेट, उसके बाद फ्लॉप है कंटिन्यू, तीस मैचों में तेरह विकेट है। तो यहाँ से दोस्तों नंबर छह का खिलाड़ी हम ड्रॉप करके चलेंगे, नंबर पाँच का खिलाड़ी विकेट कीपर में लेके चलना है क्योंकि विकेट कीपिंग में ऊपर बैटिंग ऑर्डर है, रिसेंट के मैचों में भी परफॉर्मेंस है। नंबर चार का खिलाड़ी सीवीसी में अच्छा ऑप्शन है, नंबर दो का खिलाड़ी वॉइस कैप्टनसी में अच्छा ऑप्शन है, नंबर एक का खिलाड़ी दोस्तों कैप्टनसी में अच्छा ऑप्शन है। उसी के साथ बॉलिंग सेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। नंबर सात पे पीटर जो कि रिसेंट के मैच में फ्लॉप है, उसके बाद एक विकेट, चौदह रन एक विकेट, उसके बाद परफॉर्मेंस पांच मुकाबले टी टेन में दो विकेट इसके पास है। रोबिन रिसेंट के लगातार मैचों में फ्लॉप, इक्कीस मैचों में इकतीस का एवरेज स्कोर है, बैटिंग ऑर्डर है। लेकिन अभी के लिए दोस्तों हम ड्रॉप ही करके चलेंगे क्योंकि ये खिलाड़ी बहुत ही रेयर चांसेस है कि यहां तक आपको बैटिंग देखने को मिले। उसी के साथ नंबर नौ का खिलाड़ी रिसेंट के लगातार मैचों में फ्लॉप है, आठ विकेट इसके पास है, रिसेंट के मैच में बॉलिंग देखने को नहीं मिली। नंबर दस का खिलाड़ी रिसेंट में एक विकेट, बाकी ये खिलाड़ी भी फ्लॉप है, बारह विकेट निकाल चुका है, दो ओवर दोस्तों ये खिलाड़ी कंप्लीट करवाएगा। नंबर ग्यारह पे wicket keeper option Hartley, recent के मैचों में फ्लॉप, सात मैचों में चौदह रन है। तो ये दोस्तों फाइनली आपको एस ई आर के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे, लेकिन यहां से हम नंबर दस का खिलाड़ी ही लेके चलेंगे। बाकी दोस्तों बात कर लेते हैं यहां पर जो सेकंड फैंटेसी के हाई सिलेक्शन वाले खिलाड़ी देखने को मिलेंगे, तो यहां से दोस्तों पीटर की बात करें तो उस खिलाड़ी को आप जरूर लेके चलना। तो बात कर लेते हैं फैंटेसी के हाई सिलेक्शन वाले खिलाड़ियों के बारे में। स्कॉट, यहां से संधू, यहां से दोस्तों आप, आपको देखने को मिल जाएगा रोमन, फिर यहां पर मंगला। तो यहां पर दोस्तों सदुन की बात करें तो ये भी सीवीसी में अच्छा ऑप्शन है। वुड्स, यहां पर दोस्तों आपको वेंटले, फिर यहां पर डनबर, ये टोटल आठ खिलाड़ी हैं जिनका फैंटेसी में हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा। ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी अमीनुल, यहां से दोस्तों विमल, और यहां से दोस्तों आपको अलेक्जेंडर देखने को मिल जाएगा, और यहां से आपको टोटल चार खिलाड़ी फैंटेसी के लो सिलेक्शन वाले खिलाड़ी देखने को मिलेंगे। तो इनमें से दोस्तों आप इन चार के चार खिलाड़ियों को तो लेके चलना है। ऊपर के आठ खिलाड़ी हैं जिनका फैंटेसी में हाई सिलेक्शन है। यहां पर दोस्तों मैंने डनबर को विकेट कीपर ऑप्शन में पिक किया है। बाकी दोस्तों कैप्टनसी में सदुन आपको देखने को मिल जाएगा और यहां पर सदुन पिक किया हुआ है। ऑलराउंडर काफी ज्यादा है। ऑलराउंडर दोस्तों मैंने छह ऑलराउंडर ट्राई किए हैं। पीटर दोस्तों यहां पर आपको एक टीम में देखने को मिल जाएगा। बाकी ये मेरी दो फाइनल फैंटेसी टीमों का कॉम्बिनेशन है। वुड्स को भी दोस्तों आप सीवीसी में जरूर पिक करके चलना। एक टीम में मैंने कैप्टनसी में ट्राई किया है, एक टीम में दोस्तों आपको वीसी देखने को मिलेगा। ज्यादा ऑप्शन है नहीं सीवीसी के लिए, लगभग दोस्तों चार से पांच ही खिलाड़ी आपको ऐसे मिलेंगे जो कि हम कैप्टन और वॉइस कैप्टनसी में ट्राई करके चल सकते हैं चल सकते हैं। लेकिन दोस्तों बाकी खिलाड़ी ऐसे हैं जो कि आपको ड्रीम टीम में कंफर्म देखने को मिल जाएंगे, जो कि हम सीवीसी में पिक करके चलेंगे। तो ये दोस्तों आज की मेरी दो फाइनल फैंटेसी टीमों का कॉम्बिनेशन रहेगा। बाकी अपडेट टेलीग्राम चैनल पे, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से दोस्तों ज्वाइन कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना लगातार अपडेट के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।